हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रंजू, मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। आज बनाएँगे til chikki. इसे बनाना बहुत आसान है, बहुत जल्दी बन जाता है। ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है। तो बनाना शुरू करते हैं til chikki.
पैन को गैस पे चढ़ा दिए। अब इसमें दो छोटी बॉल तिल डाल देंगे। दो छोटी बॉल तिल लिए हैं। अब इसे लगातार चलाते रहेंगे। गैस को लो फ्लेम पे कर देंगे। तिल को हल्का सा कलर चेंज होने तक रोस्ट करेंगे। ऐसे लगातार चलाते रहेंगे। तिल का हल्का सा कलर चेंज होने लगा है। इसे थोड़ा सा और भी रोस्ट कर लेते हैं। ऐसे लगातार चलाते रहेंगे। गैस को लो फ्लेम पे ही रखेंगे। तिल का कलर चेंज हो गया है, हल्का सा सुनहरा कलर आ गया है। गैस को ऑफ कर देते हैं। अब इसे दूसरा बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। सेम पैन में चाशनी बना लेते हैं। अब इसमें गुड़ डाल देंगे। जिस बॉल से तिल लिए थे उसी बॉल से दो बॉल गुड़ लिए हैं। गुड़ को पैन में डाल देते हैं। दो बॉल गुड़ डाल दिए पैन में। एक चम्मच पानी इसमें डाल देंगे। गुड़ में पानी ज़्यादा नहीं डालना है, बस एक चम्मच ही डालेंगे। इससे क्या होगा, गुड़ जल्दी मेल्ट हो जाएगा। गुड़ को मेल्ट होने देते हैं। इसे लगातार चलाते रहेंगे। गैस को लो टू मीडियम फ्लेम पे रखेंगे। अब इसमें एक चम्मच घी डाल देंगे। घी को भी अच्छे से मिक्स कर देते हैं। गुड़ पूरी तरह से मेल्ट हो गया है। इसे लगातार चलाते रहेंगे। चाशनी में झाग आने लगा है। गैस को लो फ्लेम पे रखेंगे। ऐसे लगातार चलाते रहेंगे। चाशनी को चेक करके देख लेते हैं परफेक्ट बनाए कि नहीं। बॉल में पानी लेंगे, इसमें थोड़ा सा चाशनी को डाल देंगे। अब इसे चेक कर लेते हैं। अब इसे चेक कर लेते हैं। गुड़ को इस तरह से इकट्ठा कर देते हैं। देखिए इस तरह से अभी घिंचा रहा है, अभी परफेक्ट नहीं बना है। एक मिनट चाशनी को और भी पका लेते हैं। चाशनी का हल्का सा कलर चेंज हो गया है। फिर से इसे चेक कर लेते हैं। पानी में थोड़ा सा चाशनी को डाल देते हैं और कुछ सेकंड के लिए इसे छोड़ देते हैं। अब इसे चेक कर लेते हैं। देख सकते हैं क्रिस्पी हो गया है, चॉकलेट की तरह टूट रहा है, परफेक्ट बन गया है। अब इसमें तिल को डाल देते हैं। चाशनी में तिल को अच्छे से मिक्स कर देंगे। गैस को ऑफ कर देते हैं।
इस प्रोसेस को जल्दी जल्दी करना है, नहीं तो चाशनी जमने लगता है। तिल अच्छे से मिक्स हो गया है। प्लास्टिक का सीट लिए हैं, इसमें घी लगा दिए हैं और इसमें चिक्की को ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अब इसे फैला देंगे। एक बड़ा सा चम्मच लिए हैं, इसके पीछे घी लगा दिए हैं, इस तरह से इसे फैला देते हैं। चम्मच से फैला दिए हैं। अब इसके ऊपर दूसरा प्लास्टिक शीट को रख देते हैं, इसमें भी घी लगा दिए हैं। अब बेलन से मीडियम थिकनेस में फैला देंगे इसे। इस तरह से इसे फैला देंगे। अगर आप मोटा रखना चाहते हैं या पतला करना चाहते हैं तो आप उस अनुसार से इसे फैला सकते हैं। चिक्की को मैंने मीडियम थिकनेस में फैला दिया है। जिस तरह से मार्केट में रहता है उस तरह से इसे परफेक्ट फैला दिया है। अब ऊपर का सीड हटा देते हैं। चिक्की में गरम में ही कट का निशान लगा देंगे। ये पूरी तरह से जम जाएगा तो सही से कट नहीं पाएगा। चिक्की को जमने के बाद कट करेंगे तो ये टूटने लगता है। चिक्की को छोटा या बड़ा अपने मन पसंद अनुसार इसे कट कर सकते हैं। अब इसे साइड से भी कट का निशान लगा देते हैं। चिक्की में कट का निशान लगा दिए हैं। अब इसे 20 मिनट के लिए ठंडी होने देते हैं। चिक्की को 20 मिनट हो गया है, पूरी तरह से ठंडी हो गया है। साइड वाला हटा देते हैं। देख सकते हैं कितना परफेक्ट बना है। दोनों तरफ से साइड वाला हटा देते हैं। सारे चिक्की को प्लास्टिक में से निकाल देते हैं। देख सकते हैं कितने आसानी से निकल जा रहा है। कितना परफेक्ट बना है, कितना दिखने में टेस्टी लग रहा है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, आपको ये बहुत पसंद आएगा। आप इस तरह से til chikki बनाएंगे तो आपका til chikki परफेक्ट बनेगा। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। सारे चिक्की को प्लास्टिक शीट से निकाल दिए हैं। अब इसे तोड़कर दिखाती हूँ। देख सकते हैं कितना परफेक्ट बना है, कितना क्रिस्पी है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगा। मैंने तिल का लड्डू का वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, वहां से आप देख सकते हैं। मेरा रेसिपी को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरा चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। एक बार फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ।